गैस टंग्स्टन आर्क वेल्डिंग टंग्स्टन इनर्ड गैस आर्क वेल्डिंग सन 1940 से इंडस्ट्रीज में प्रचलित है। गैस टंग्स्टन आर्क वेल्डिंग भी टंग्स्टन अक्रिय गैस वेल्डिंग के रूप में जानी जाती है। इसमें tungsten metal का एक non-consumable electrode होता है जो एक विशेश electrode holder में लगा होता है इसी electrode holder से एक inert gas आती है जो electrode तथा weld metal को सुरक्षात्मक आवरन प्रदान करती है इससे वायू मंडल में उपस्थित oxygen तथा nitrogen electrode तथा weld metal पर अपना कोई दुश प्रभाव नहीं छोड़ पाती इनर्ड गैस के रूप में आरगन तथा helium गैसों का उपयोग किया जाता है आरगन गैस भारी होती है तथा इसे नियंत्रित रखना आसान होता है कभी-कभी आरगन वे helium दोनों को मिला कर प्रयोग किया जाता है इसके तीन मुख्य भाग होते हैं पॉवर यूनिट, शील्डिंग गैस और वेल्डिंग टॉर्च इसका प्रयोग सभी किस्म की कार्बन स्टील, कॉपर, सोना चांधी तथा मिश्र धातूओं आदी को वेल्ड करने में किया जाता है इसके द्वारा दो अलग-अलग धातूओं को भी एक साथ जोड़ा जा सकता है जैसे स्टेनलेस स्टील के साथ माइल्ड स्टील आदी